हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फर्स्ट न्यू एग्जाम पर 21 दिसंबर दोस्तों आपके एसएसटी के दोस्तों सेकंड शिफ्ट का दोस्तों आपके पेपर का सॉल्यूशन लाए हैं। पूरे के पूरे दोस्तों डेढ़ सौ प्रश्नों के हल है जो कि आज मैं आपको कराऊंगा। तो दोस्तों देखते हैं आज अपना पहला क्वेश्चन है, अभिकथन राज्य की सत्ता के सार्थक प्रयोग के लिए राज्य के कानून और आदेश जनसाधारण की नैतिक मान्यताओं और मूल्य प्रणाली पर आधारित होने चाहिए। ये दोस्तों आपके दूसरा है कारण, राज्य इसके लिए अपने नागरिकों के अनिवार्यता कानूनों का आज्ञा पालन सुनिश्चित कराई। तो दोस्तों इसमें आपको राइट आंसर बता रहा हूं, इसमें राइट आंसर होगा ए और बे दोनों पृथक रूप से सत्य है और बे और ए की सही व्याख्या करता है। इसमें चार नंबर राइट होगा, आप लगा सकते हैं अपना राइट आंसर। दूसरा प्रश्न है, सभी मानव जन्म से स्वतंत्र तथा प्रतिष्ठा और अधिकारों में समान है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपके मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा में। इसका दोस्तों दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, कौन से विचारक को आधुनिक राज्य के आगमन का संदेशवाहक और राष्ट्रीय संघ की भूमिका का लेखक माना जा सकता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपके होगा मार्सलियो ऑफ पेडुआ, दो नंबर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा, शक्ति एक समान मूल्य है और राजनीतिक विज्ञान का उससे घनिष्ठ संबंध है, ये विचार कौन से विद्वान ने दिया है? तो दोस्तों ये आपके दिया है हेरोल्ड लॉसवेल ने, चार नंबर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा, निम्नलिखित राष्ट्रपति के शपथ के संवैधानिक प्रारूप में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो दोस्तों इसमें आपके राइट आंसर है श्रद्धा पूर्वक, तीन नंबर इसका राइट होगा, आप लगा सकते हैं राइट आंसर। छठा क्वेश्चन है, भारत में लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र पाँच सौ तैंतालीस कब से है? तो ये आपके उन्नीस सौ इकहत्तर से है, तीन नंबर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सातवां, भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के, के अनुसार प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। तो कर्तव्य क्या है? संविधान का पालन करना, दो नंबर इसका राइट होगा। आठवां प्रश्न है, निम्न में से किस टीकाकार ने कहा कि अपना संविधान बनाते समय भारतीयों ने नीति के साथ साक्षात में कोई चूक नहीं की है? तो यह आपके कहा था ग्रैनविल ऑस्टिन ने, इसका चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना नौवां, राजस्थान का प्रथम जेंडर बजट प्रस्तुत करने वाले थे, तो ये कौन थे आपके? अशोक गहलोत, एक नंबर राइट होगा। दसवां क्वेश्चन है आपके अनुच्छेद 20 एवं अनुच्छेद 21 के मूल अधिकारों का आपातकाल में स्थगित नहीं किए जा सकते हैं। तो इसमें दोस्तों आपके निम्नलिखित में से कौन सा कथन उपयुक्त प्रावधान के संदर्भ में सही है? तो दोस्तों इसमें सही है चौवालीसवें संविधान संशोधन के यह प्रावधान अंतः स्थापित किया गया, इसका दोस्तों तीन नंबर राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके ग्यारहवा, भारत के संविधान में वर्णित राज्य की नीति के निदेशक तत्वों की व्याख्या कौन सा वाक्य कर रहा है? तो इसमें दोस्तों वाक्य कुछ अधिकारों, अधिकार जो नागरिकों को मौलिक अधिकारों के अलावा मिलने चाहिए, इसमें एक नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना बारहवा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में वर्णित अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि हेतु राज्य प्रयास करेगा। तो दोस्तों इनमें आपके है जो कि कौन सा राइट होगा, इनमें मिलान करना है। तो दोस्तों आपके मिलान में आपके राइट आंसर है, मैं डायरेक्टली आपको आंसर बता रहा हूं। इनमें दोस्तों आपके आंसर होगा से, पहले का होगा से और दूसरे का होगा आपके बे और तीसरे का होगा ए और लास्ट का होगा दे। तो इस प्रकार से दोस्तों एबीसी में आपके इस प्रकार से राइट आंसर होगा, आप लगा सकते हैं अपना राइट आंसर। इनमें दोस्तों आपके राइट आंसर है जो कि होगा एक नंबर, इनमें एक नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके तेरहवा, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की संख्या छह से बढ़ाकर दस किस वर्ष में की गई है? तो ये आपके उन्नीस सौ पैंसठ में की गई है, इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके चौदहवा, कितने समाजशास्त्र को सामाजिक स्थिति एवं सामाजिक गतिकी में बांटा है? तो ये बांटा है आपके कॉम्टे में, इसका चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रहवा, सामाजिक संबंधों के जाल को हम क्या कहते हैं? तो हम कहते हैं आपके समाज, दो नंबर इसका राइट होगा। सोलहवां प्रश्न है आपके फिर से सावधानी पूर्वक पढ़ना है और इनमें राइट आंसर सही विकल्प चुनना है। तो दोस्तों इनमें आपके राइट आंसर है जो कि कथन एक, दो व तीन सही है। इसमें दोस्तों आपके चार नंबर राइट होगा, आप लगा सकते हैं अपना राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रहवां, सम्मेलन उन्नीस सौ चौवालीस में किन वित्तीय संस्थानों की स्थापना पर समझौता हुआ था? तो दोस्तों आपके समझौता हुआ था पुनर्रचना एवं विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, चार नंबर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके अठारहवां, किसने प्राथमिक समूह की अवधारणा का प्रयोग अपनी पुस्तक सोशल ऑर्गेनाइजेशन में किया है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर होगा आपके चार्ल्स कूले ने, चार नंबर राइट होगा। उन्नीसवां प्रश्न है आपके, एक सामाजिक भूमिका व्यक्ति का किस समूह या परिस्थिति में एक व्यवहार का प्रतिपा-, प्रतिमान है जिसकी उससे आशा की जाती है? तो इसमें दोस्तों आपके राइट आंसर है जी एल लुवर्डबर्ग, इसका तीन नंबर राइट होगा।
बीसवां प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पर्याप्त निश्चित एवं टिकाऊ यौन संबंध द्वारा परिभाषित एक समूह जो प्रजनन तथा बच्चों की पालन पोषण की व्यवस्था करने की क्षमता रखता है कहलाता है, यह कहलाता है आपके परिवार। दो नंबर राइट होगा। इक्कीसवां प्रश्न है, हिंदू विवाह के किस प्रकार में न तो माता पिता की सहमति की आवश्यकता है न ही संस्कारों की। गंधर्व विवाह, इसका दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईसवां, निम्न में से कौन सा एक राष्ट्रीय एकीकरण के लिए चुनौती नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा नगरवाद, एक नंबर राइट होगा। तेईसवां प्रश्न है, व्हाट इज सोशियोलॉजी पुस्तक लिखी है? ये लिखी है आपके एलेक्स ने, दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीसवां, गेमाइशॉल्ट तथा गेसेलशॉफ्ट समाज के दो प्रकार हैं, ये किसने उल्लेखित किया है? तो ये किया आपके टोनिज ने, चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीसवां, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोधक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपके दिसंबर नौ को, तीन नंबर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीसवां, व्यक्ति का वह पद जिसे व्यक्ति किसी समूह में अपने लिंग, आयु, परिवार, वर्ग, व्यवसाय, विवाह एवं उपलब्धियों आदि के फलस्वरूप प्राप्त करता है कहलाता है, ये प्रतिष्ठिति, एक नंबर राइट होगा। सत्ताईसवां प्रश्न है, मुख्य प्रशस्ति की अवधारणा दी है, तो ये दी आपके ई टी हीलर ने, दो नंबर राइट होगा। अट्ठाईसवां प्रश्न है, history of caste in India पुस्तक लिखी है, ये लिखी है आपके दोस्तों एस वी केलकर ने, इसका एक नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके उनतीसवां, समाजशास्त्र होने के नाते हमारा सीधा संबंध सामाजिक संबंधों से है। इस प्रश्न का दोस्तों आपके राइट डायरेक्टली आंसर बता रहा हूँ, मेकाइवर एवं पेज, इसका दो नंबर राइट होगा। समय की कमी के कारण दोस्तों आपको डायरेक्टली आंसर बता रहे हैं क्योंकि नेक्स्ट पेपर के भी हमें वीडियो अपलोड करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसवां, निम्नलिखित में से कौन सी एक सामाजिक परिवर्तन की विशेषता नहीं है? तो परिवर्तन की विशेषता सामाजिक परिवर्तन व्यक्ति के संबंधित है, चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इकतीसवां, इनमें से कौन सा एक पुरुषार्थ का तत्व नहीं है? तो पुरुषार्थ का तत्व आपके संस्कार नहीं है, एक नंबर राइट होगा। निम्न का सही मिलान करें, तो दोस्तों सही मिलान करना है, इसका मैं आपको डायरेक्टली आंसर बता रहा हूं। इनमें आंसर होगा चार number D C B A, ये आपके राइट होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है तैतीसवां, प्रशासन का क्षेत्र व्यापार का क्षेत्र है, वह राजनीतिक की जल्दबाजी और संघर्षों के दूर है। तो दोस्तों इसमें आपके राइट आंसर है वुडरो विल्सन, दो नंबर राइट होगा। चौंतीसवां प्रश्न है, संथानम कमेटी की नियुक्ति किस समस्या को रोकने के लिए की गई थी? तो यह की गई थी भ्रष्टाचार को। दो नंबर राइट होगा। पैंतीसवां प्रश्न है, संस्कृति की गरीबी की अवधारणा किसने दी? तो ये दी आपने आस्कर लुइस ने। चार नंबर इसका राइट होगा। छत्तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित विद्वानों में से किसने एक प्रशासन के सिद्धांत के मिथक या कहावतों के रूप में स्वीकार किया था? तो दोस्तों ये किया था हर्बर्ट ए साइमन ने। दो नंबर राइट होगा। सैंतीसवां प्रश्न है, कथन एक किसका है? मानव मानवीय समस्या के मानवीय समाधान के लिए मानवीय तत्वों, आंकड़ों, उपकरणों की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपके रोथलिस्बर्गर। चार नंबर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके अड़तीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा एक नीचे से ऊपर की ओर मेस्लो की आवश्यकता पदोपादन विचारधारा का सही क्रम है? तो दोस्तों सही क्रम है इनमें A D C E B, A D C E B आपके एक नंबर में है, एक नंबर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन उनचालीसवां, निम्नलिखित में से कौन लोक प्रशासन के पोडसबर्ग विचार का समर्थन नहीं है? तो दोस्तों इनमें आपके राइट आंसर होगा लेविस मेरियम, तीन नंबर राइट होगा। चालीसवां प्रश्न है, the science of public administration three problems किसने लिखी थी? यह आपके लिखी थी रॉबर्ट डाइहॉल ने। चार नंबर राइट होगा। इकतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा औपचारिक संचार नेटवर्क का सबसे अधिक केंद्रीकृत प्रकार है? तो इसका राइट आंसर होगा सितारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीसवां, अभिप्रेरणा की प्रत्याशा विचारधारा के प्रतिपादन कौन थे? तो इसके थे आपके विक्टर व्रूम। चार नंबर राइट होगा। तैयलीसवां प्रश्न है, सरकारिया आयोग ने अपना प्रतिवेदन कब सौंपा था? तो प्रतिवेदन सौंपा था उन्नीस सौ अट्ठासी में। तीन नंबर राइट होगा। चौवालीसवां प्रश्न है, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की बारहवीं रिपोर्ट का शीर्षक क्या था? तो ये था आपके नागरिक केंद्रित प्रशासन। दो नंबर राइट होगा। प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग ने कितने प्रतिवेदन प्रस्तुत किए थे? तो ये आपके किए थे बीस। तीन नंबर राइट होगा। छियालीसवां प्रश्न है, रेंसिस लिकर्ट के अनुसार निम्न में से कौन सी प्रणाली सर्वोत्तम है? तो दोस्तों ये आपके सर्वोत्तम है सहभागी समूह है। एक नंबर राइट होगा। सैतालीसवां प्रश्न है, कार्यात्मक परफॉर्मेंशिप तकनीकी के अंतर्गत निम्न में से कौन सा नायक बॉस नहीं है?
तो दोस्तों इसमें आपके राइट आंसर है निर्देशक कार्ड लिपिक, इसमें तीन नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके अड़तालीसवां, ओम्यू मैन नामक संस्थान की स्थापना सर्वप्रथम 1809 में हुई थी। तो दोस्तों ये कहाँ पर हुई थी आपके? स्वीडन में, एक नंबर राइट होगा। उनपचासवां प्रश्न है, संसद में लोकपाल विधेयक प्रथम बार कब प्रस्तुत हुआ था? तो ये प्रस्तुत हुआ था आपके 1968 में, दो नंबर राइट होगा। पचासवां प्रश्न है, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की किस धारा में सूचना के प्रकटन से छूट विहित है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर होगा आपके धारा आठ एक में, दो नंबर राइट होगा। इक्यावनवा प्रश्न है, प्रस्थानिक से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों इसमें तात्पर्य आपके उपनिषद, गीता, ब्रह्मसूत्र, दो नंबर राइट होगा। बावनवा प्रश्न है, उपनिषदों के अनुसार ब्रह्म के लिए तजलान शब्द का प्रयोग हुआ है, किसका तात्पर्य है? तो इसका तात्पर्य ब्रह्म की जगत की उत्पत्ति, अस्थि और संहार ले क्या कारण है, तीन नंबर राइट होगा। तिरपनवा प्रश्न है, राजस्थान में लोकायुक्त निम्न में से किस कार्य की जांच नहीं कर सकता है? तो अनुशासनात्मक कार्यवाही, तीन नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौपनवा, राजस्थान जन सूचना पोर्टल कब प्रारंभ किया गया था? 2019 में, एक नंबर राइट होगा। पचपनवा प्रश्न है, संसार में दुख की व्यापकता निर्विवाद है। तो दोस्तों ये आपके है बौद्ध दर्शन, एक नंबर राइट होगा। जैन त्रिरत्न है, जैन त्रिरत्न क्या है आपके? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान तथा सम्यक चरित्र, तीन नंबर राइट होगा। सत्तावनवा प्रश्न है, वेदों के बारे में सत्य कथन है। वेदों के बारे में आपके कथन है, वेद का सर्वमान्य अर्थ ज्ञान है, यह सत्य है। और आपके वेद के लिए सबसे प्रचलित प्रस्तुत श्रुति है, यह भी सत्य है। एक दो चार सत्य है, चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके अट्ठावनवा, मैं सोचता हूं अतः मैं हूं संबंधित है, यह आपके है देकार्ते से, तीन नंबर राइट होगा। सुकरात के अनुसार सद्गुण है, तो सद्गुण है आपके एक, एक नंबर राइट होगा।
परिणाम निरपेक्षवादी नीतिशास्त्र महत्व देता है, तो ये आपके देता है कर्तव्य को, एक नंबर राइट होगा। इकसठवां प्रश्न है, बौद्ध दर्शन के अष्टांग मार्ग के अनुसार इनमें से कौन सा संबंधित है? तो दोस्तों इनमें एक है और ये भी है, तीन नंबर भी है। इसमें दोस्तों तीन नंबर राइट आंसर होगा, आप लगा सकते हैं अपना राइट आंसर। बासठवां प्रश्न है, आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत का समर्थन करता है, तो ये समर्थन करता है आपके दंड का प्रतिरात्मक सिद्धांत, एक नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तिरसठवां, सुखों में गुणात्मक भेद स्वीकार्य है सुखवादी, तो इसमें राइट आंसर होगा आपके जे एस मिल को, चार नंबर राइट होगा। चौसठवां प्रश्न है, गांधी दर्शन के अनुसार ईश्वर विषयक सर्वाधिक उपयुक्त विचार है, तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है सत्य ही ईश्वर है, चार नंबर राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पैंसठवां, नैतिक सिद्धांत कर्तव्य के लिए कर्तव्य संबंधित है, तो इसमें राइट आंसर होगा आपके कॉन्ट से, एक नंबर राइट होगा। और दोस्तों चैनल पर नए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है छियासठवां, संकल्प स्वातंत्र्य की अनिवार्य शर्तों में क्या शामिल है? तो इनमें शामिल है आपके कर्म करने की क्षमता, यह भी शामिल है, ज्ञान और उद्देश्य यह भी शामिल है, और विकल्पों की उपस्थिति। इनमें दोस्तों चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सड़सठवां, कौन कांट का कठोरवाद समर्थन करता है? तो ये आपके होगा चाहिए में कर सकना निहित है का, इसमें चार नंबर राइट होगा। अड़सठवां प्रश्न है, सुकरात संदेहवादी नहीं है क्योंकि दोस्तों इनमें राइट होगा संदेह असंदिग्ध सत्य तक पहुंचने का साधन है, दो नंबर राइट होगा। उनसत्तरवां प्रश्न है, वैदिक ऋणत्री में सम्मिलित नहीं है, तो इनमें राइट होगा लोक ऋण, एक नंबर राइट होगा। छिहत्तरवां प्रश्न है, बौद्ध धर्म में संघ प्रवेश को क्या कहा जाता है? तो इनमें कहा जाता है उपसंपदा। इनमें दोस्तों आपके राइट आंसर होगा एक। इकहत्तरवां प्रश्न है, निम्न में से अशोक के किस प्रमुख शिलालेख में वचोगुति बहुश्रुत एवं समवाय पर बल दिया था? तो दोस्तों इनमें राइट होगा आपके बारहवां शिलालेख, इनमें दोस्तों दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बहत्तरवां, निम्न में से कौन सी जातक के दृश्य सांची स्तूप के तोरण द्वार एवं स्तंभों पर उत्कीर्ण नहीं है? तो दोस्तों इनमें राइट होगा महाजनक जातक, चार नंबर राइट होगा। तिहत्तरवां प्रश्न है, निम्न में से किसने देवी गुप्तचंद नाटक की रचना की थी? तो ये आपके की थी विशाख दत्त ने, दो नंबर राइट होगा।
चौहत्तरवा प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में संधि घाटी सभ्यता का स्थल जूनी कुरन अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा आपके गुजरात। पिछहत्तरवा प्रश्न है, निम्न में से ऋग्वेद के किस मंडल में एक सद विप्रा बहुधा वंदनी अग्नि यम का उल्लेख मिलता है? तो ये मिलता है आपके प्रथम मंडल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों छिहत्तरवा, निम्न में से शिवाजी ने किस किले का नाम बदलकर सिंहगढ़ रखा था? तो ये आपके होगा कोडाना। सतहत्तरवा प्रश्न है आपके, निम्न में से किसने यंग इंडिया नाम पुस्तक लिखी? यंग इंडिया पुस्तक आपके लिखी थी लाला लाजपत राय ने। कांग्रेस कार्यकारिणी समिति ने निम्न में से किस स्थान पर असहयोग आंदोलन को समाप्त करने से संबंधित प्रस्तावित पारित किया? तो दोस्तों प्रस्ताव पारित किसके लिए किया था? बारदोली के लिए। चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गुणिया शिवा, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी? तो ये 1928 में की गई थी। इसका राइट आंसर होगा एक नंबर। सुभाष चंद्र बोस ने 21 अक्टूबर 1943 को आजाद भारत की अस्थायी सरकार का गठन कहाँ किया था? यह आपके किया था सिंगापुर। इक्यासीवा प्रश्न है, निम्न में से पद्मावती एवं सुरसीर किसकी शिष्या थी? यह आपके थी रामानंद की। तीन नंबर राइट होगा। बयासीवा प्रश्न है, निम्न में से किस मुगल सम्राट ने अल्तमगा जहांगीर को आरंभ किया था? तो इसका राइट होगा जहांगीर। नेक्स्ट क्वेश्चन तिरासीवा, फ्रांस की क्रांति की निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो दोस्तों इनमें राइट होगा आपके ए सी बी डी, चार नंबर राइट होगा। चौरासीवा प्रश्न है, सूची एक और सूची दो में सम्मिलित करना है। कांग्रेस के अधिवेशन और अध्यक्ष दिए गए हैं, तो कलकत्ता अधिवेशन आपके चार में होगा, नागपुर अधिवेशन पी आनंद चालू। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलाहाबाद अधिवेशन है जो कि दोस्तों आपके डब्ल्यू सी बनर्जी, और लाहौर अधिवेशन है दादा भाई नौरोजी। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर आपके चार नंबर होगा, चार एक दो तीन, चार एक दो और तीन। ये दोस्तों आपके डायरेक्टली आंसर है, चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके पिचासीवा, निम्नलिखित को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो इनमें व्यवस्थित करना है फिर से एक बार। तो दोस्तों इसका डायरेक्टली आंसर बता रहा हूँ, बी ए डी सी होगा, दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छियासीवा, निम्न में से किसने 1857 नामक पुस्तक लिखी थी? तो ये आपके लिखी थी एस एन सेन ने। चार नंबर राइट होगा। सत्यासीवा प्रश्न है, ग्रीनविच तथा शिम्पू के मध्य 90 डिग्री का अंतराल है। तो इसका दोस्तों राइट आंसर आपको बता रहा हूँ छह अपराह्न होगा इसका राइट आंसर। इक्यासीवा प्रश्न है, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में 2011 में सर्वाधिक लिंगानुपात था? तो यह था चूरू का, एक नंबर राइट होगा। वर्तमान शताब्दी में किस वर्ष हिंद महासागर में कुख्यात सुनामी आई थी? तो दोस्तों यह आई थी आपके 2004 में। नब्बेवा प्रश्न है, निम्न में से किसने रूस में लाल सेना का गठन किया था? तो यह आपके किया था तो ट्रस्टिक, तीन नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके इक्यानवा, निम्न में से भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सबसे लंबी समयावधि वाली समांतर सरकार कहाँ स्थापित थी? यह आपके थी सतारा, तीन नंबर राइट होगा। बारानवा प्रश्न है, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर है। तो दक्षिण भारत का मैनचेस्टर आपके कोयम्बटूर। अधिकांश मौसमी घटनाएं घटित होती है तो ये होती है आपके क्षोभ मंडल में। सिरोको स्थानीय पवनें पाई जाती है, यह आपके इटली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंचानवा, प्रकाश मंडल क्षेत्र में ठंडे और काले धब्बों को कहा जाता है सौर्य कलंक, इसका तीन नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चिन्हवा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? तो दोस्तों इनमें गलत युग्म को चुनना है। तो दोस्तों इनमें आपके होगा इसका डायरेक्टली आंसर दोस्तों आपको मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, तो आप उसका आंसर देख सकते हैं। थोड़ा सा डाउट लिए तो इसका मैं स्टार कर रहा हूँ, छियानवे नंबर क्वेश्चन का कमेंट में आपके एंटर करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तानवा, महाद्वीपों एवं महासागरों के उत्पत्ति से संबंधित संकुचन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों ये आपके किया है जेफरे, इसका तीन नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अंठानवा, युति वियुक्ति शब्दावली किसको उल्लेखित करती है? तो ये आपके करती है सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा का सरल रेखीय विन्यास, तीन नंबर राइट होगा। निन्यानवे प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित मुद्राओं में कौन सी सर्वाधिक क्षेत्र में पाई जाती है? तो ये आपके जलोढ़ में पाई जाती, तीन नंबर राइट होगा। सोवा प्रश्न है, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं का समूह उत्तर से दक्षिण की ओर व्यवस्थित करना है। तो दोस्तों इनमें राइट होगा लेबाडोकोर, केनारी, ब्राजील, फॉकलैंड, एक नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ एक, प्रवाल जीवों के विकास के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो आपके कथन सत्य है, ये लवण विहीन स्वच्छ जल से खूब पनपते हैं। दो नंबर राइट होगा। 102 नंबर क्वेश्चन है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार वर्णित राज्यों को घनत्व के आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो दोस्तों इनमें राइट आंसर होगा आपके C B C D B A, इसका आप लगा सकते हैं राइट आंसर दो number C D B A, ये दोस्तों आपके राइट आंसर होगा। 103 नंबर प्रश्न है, सन उन्नीस सौ बानवे में समुद्रीय पारीय आर्थिक सहयोग निधि ओ ई सी एफ जापान अरावली वृक्षारोपण परियोजना का उद्देश्य बताइए। तो दोस्तों ये सभी सही है, इनमें दोस्तों राइट आंसर है तीन नंबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 104, भारत की निम्नलिखित नदियों को उनके उद्गम स्थल में सुमेलित करना है, सही उत्तर का चयन करना है। तो दोस्तों इनमें सही उत्तर का चयन करना है, तो इसमें राइट आंसर आपको होगा एक नंबर सी डी ए और बी, ये दोस्तों आप राइट आंसर लगा सकते हैं इनके। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके 105 नंबर, भारत में कौन से वर्ष में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू हुआ? तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ, एक नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 106, साधन लागत एवं विशुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन को इससे भी जाना जाता है। तो किससे जाना जाता है आपके राष्ट्रीय आय से, एक नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 107वां, उपभोग की सामान्य प्रवृत्ति बराबर होती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा आपके उपभोग में परिवर्तन, आय में परिवर्तन, ये दोस्तों दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 108वां, यदि मांग की आय लोच एक से अधिक वह धनात्मक है तो वह वस्तु है। तो इसका राइट आंसर होगा आपके एक विलासिता वस्तु, एक नंबर राइट होगा। 109 नंबर प्रश्न है, अन्य बातें स्थिर रहते हुए एक व्यक्ति की कीमत गिरने के परिणाम में व्यक्त किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। तो दोस्तों क्या किया जाता है आपके व्यक्त मांगी गई मात्रा में विस्तार, दो नंबर राइट होगा। 110 नंबर प्रश्न है, सारवाड़ एवं राजमहल खनन क्षेत्र इसके लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये आपके है गार्नेट से, दो नंबर राइट होगा। 111 नंबर क्वेश्चन है आपके, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी उत्तरी अरावली क्षेत्र में से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों ये होगा आपके राइट आंसर नाग पहाड़। दो नंबर राइट होगा। 112 नंबर प्रश्न है, संतुलन की व्यवस्था में तटस्थता वक्र का ढाल होता है। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर होगा आपके बजट रेखा के ढाल के बराबर। चार नंबर राइट होगा। 113 नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस माध्य से व्यक्तिगत अवलोकनों के लिए गए विचलनों का योग शून्य होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपके समानांतर माध्य। दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ चौदहवा, दिए गए समंकों के समूह को मध्यता ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपके छह। इसका दोस्तों तीन नंबर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस माध्यम में चरम मूल्यों का प्रभाव न्यूनतम होता है? तो ये होता है आपके बहुलक। दो नंबर राइट आंसर होगा। एक सौ सोलहवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से कारण से पूर्ति वक्र का विवर्तन नहीं होता है? तो ये नहीं होता आपके पूर्ति की गई वस्तु की कीमत। एक नंबर राइट आंसर होगा। 117 नंबर प्रश्न है, यदि एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन करने दोनों वस्तुओं में एक्स और वाई की खरीदी गई मात्रा बढ़ती है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता रहा हूं आपको, धनात्मक होगा। एक number right answer. Next question है एक सौ अठारहवां, जब साधन कीमतों में वृद्धि के कारण कीमतों में वृद्धि होती है तो इसे कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है आपके लागत प्रेरित कीमत स्फीति। एक नंबर राइट होगा। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा उपाय भारतीय रिजर्व बैंक के चयनित साख नियंत्रण उपायों विधियों में से है? तो ये आपके है उधार की अधिकतम सीमाएं। चार नंबर राइट होगा। एक सौ बीसवां प्रश्न है, निर्धनता का दृष्टि चक्र की अवधारणा संबंधित है, तो ये आपके है नर्क से। एक नंबर राइट होगा। एक सौ इक्कीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बहुआयामी निर्धनता का सूचकांक का घटक नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा आपके प्रति व्यक्ति आय। दो नंबर राइट होगा। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहाँ पर राजस्थान के सभी पेपर हल करवाए जाते हैं आपके लिए। एक सौ बाईसवां प्रश्न है आपके सामने, कुल प्राप्तियों का कुल व्यय के मध्य अंतर जाना जाता है, तो यह आपके जाना जाता है बजट घाटा से। इसका एक नंबर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने एक सौ तेईसवां, निम्न में से किसे वृहत मुद्रा के रूप में जाना जाता है? तो एम थ्री को। इसका दो नंबर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके एक सौ चौबीसवां, निम्न में से कौन सी नीति आयोग की संरचना शासी परिषद का भाग नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा आपके राज्यों के राज्यपाल। दो नंबर राइट होगा। एक सौ पच्चीसवां प्रश्न है, राजनीतिक विकृतियों का मनोवैज्ञानिक आधार पर अध्ययन करने की सिफारिश कौन से विद्वान ने की? तो दोस्तों ये की थी आपके हेरोल्ड लॉसवेल, इसका चार नंबर राइट होगा। एक सौ छब्बीसवां प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा सूचक मानव विकास सूचकांक की गणना में उपयोग नहीं किया लिया जाता है? तो शिशु मृत्यु दर, एक नंबर राइट होगा। एक सौ सत्ताईसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा राज्य नीति आयोग द्वारा प्रकाशित भारत सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 में सबसे ऊपर रहा है? तो ये आपके रहा है केरल, एक चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एक सौ अट्ठाईसवां, किसने राजनीति शास्त्र को किसी समाज के लिए मूल्यों के आधिकारिक आवंटन का अध्ययन के रूप में वर्णित किया है? तो यह आपके किया है डेविड ईस्टन, दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एक सौ उनतीसवां, उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक और बीसवीं शताब्दी के प्रथम दशक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता रहा हूं आपको, इसका राइट आंसर होगा शोधकर्ता को राज्य के औपचारिक ढांचों और संवैधानिक तंत्र का अध्ययन करना पड़ेगा, दो नंबर राइट है इसका। एक सौ तीसवां प्रश्न है, राजनीतिक ने हमें सांप की कुंडली की तरह जकड़ रखा है और इससे जूझने के सिवाय अन्य कोई रास्ता नहीं है, यह कथन है। यह कथन महात्मा गांधी का है। एक सौ इक्कीसवां प्रश्न है, किसी साम्राज्य के अभिवृद्धि एवं विकास, राजवंश तथा इसी प्रकृति के ऐतिहासिक तथ्यों को दर्शाने वाला चार्ट कहलाता है। तो वंशक्रम चार्ट, एक नंबर इसका राइट होगा। एक सौ बत्तीसवां प्रश्न है, नीचे सामाजिक विज्ञान अध्यापक के कुछ गुण दिए गए हैं। तो दोस्तों इसका राइट होगा आपके आंसर ए, ब एवं स, इसका तीन नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों एक सौ तैतीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा एक दृश्य सामग्री का प्रकार है? तो ये है फिल्मी स्टिप, स्टिप, एक नंबर राइट होगा। एक सौ चौंतीसवां प्रश्न है, एडगर डेल के अनुभव शंकु का कौन सा तत्व अधिगम के लिए सबसे अधिक प्रभावी होता है? तो ये होता है आपके वास्तविक प्रत्यक्ष अनुभव, तीन नंबर राइट होगा। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ योजना हेतु हर्बर्टियन उपागम का सोपान नहीं है? तो ये दोस्तों आपके सोपान नहीं है खोज करना, तीन नंबर इसका राइट होगा। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी इकाई योजना की विशेषता नहीं है? तो विशेषता नहीं है आपके इकाई योजना में अंश से संपूर्ण के सिद्धांत का पालन किया जाता है, दो नंबर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ सैंतीसवां, इकाई योजना किस मनोविज्ञान पर आधारित होती है? तो यह आपके होती है गेस्टाल्ट मनोविज्ञान, चार नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके एक सौ अड़तीसवां, किसने कहा कि पाठ्यक्रम कलाकार अध्यापक के हाथ में वह साधन है? तो इस प्रश्न का आपके राइट आंसर है कनिंघम। चार नंबर राइट होगा, आप लगा सकते हैं अपना राइट आंसर। एक सौ उनचालीसवां प्रश्न है, एनसीएफ 2005 से संबंधित सामाजिक विज्ञान के शिक्षक के लिए तैयार किए जाने वाले आधार पत्र। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष कौन थे आपके? प्रोफेसर यशपाल थे। इसका चार नंबर राइट होगा। एक सौ चालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी निम्नात्मक परीक्षण की विशेषता नहीं है? तो ये नहीं है आपके मूल्यांकन में वस्तुनिष्ठता संभव। तीन नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ इकतालीसवां, निष्पत्ति परीक्षण हेतु नील पत्र निर्माण के लिए आवश्यक तत्व नीचे दिए जा रहे हैं। तो दोस्तों इनमें आपको राइट आंसर चुनना है। इसका राइट आंसर बता रहा हूँ, ए बे से एवं दे आवश्यक है। तीन नंबर राइट होगा। एक सौ बयालीसवां प्रश्न है, विद्यालय में हुए छात्रों में व्यवहारगत परिवर्तनों के संबंध में साक्ष्यों के संलग्न तथा उनकी व्याख्या करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। यह कहा जाता है मूल्यांकन। चार नंबर राइट आंसर है। एक सौ तैंतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तुनिष्ठ परीक्षण का लाभ नहीं है? तो ये लाभ नहीं है उत्तर के चयन में अनुमान संभव। दो नंबर इसका राइट होगा। एक सौ चौवालीसवां प्रश्न है, एक सामाजिक विज्ञान के अध्यापक कक्षा कक्ष में महान चित्रकारों, मूर्तिकारों, संगीतकारों आदि के जीवन के बारे में पढ़ाते हैं। तो दोस्तों इस प्रश्न का आपके राइट आंसर है सामाजिक विज्ञान एवं ललित कला। दो नंबर राइट होगा, आप लगा सकते हैं राइट आंसर। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के मध्य एक दूसरे से संबंध कहलाता है। तो यह संबंध कहलाता है बहुपक्षीय सहसंबंध। इसका एक नंबर राइट होगा। एक सौ छियालीसवां प्रश्न है, किसने कहा कि सामाजिक विज्ञान मानव तथा उनकी सामाजिक और भौतिक वातावरण के प्रति की जाने वाली प्रक्रियाओं से संबंधित है, इसे अध्यक्ष होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपके जून वी माइकेलिस. चार नंबर राइट होगा। एक सौ सैतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक विज्ञान शिक्षक में अवबोधक घटक का व्यवहारिक पद है? तो इसमें राइट आंसर होगा घटकों का निर्धारण। तीन नंबर राइट होगा। एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी क्षेत्र पर्यटन की सीमा है? तो क्षेत्र पर्यटन की सीमा है सामाजिक विज्ञान के कुछ चयनित विषयों के लिए उपयोगी। एक नंबर राइट होगा।
एक सौ उनपचासवां प्रश्न है, प्रायोजना को पूर्ण करने के लिए सोपानों को दोस्तों अव्यवस्थित क्रम में दिया गया है। यहाँ पर सोपानों को सही तार्किक क्रम में करना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी, बी, ए और ई और डी। ये दोस्तों तीन नंबर में है, इसका तीन नंबर राइट आंसर होगा। एक सौ पचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सामाजिकृत अभिव्यक्ति विधि के सोपानों का सही तार्किक क्रम है? तो इसमें है दोस्तों आपके योजना बनाना, क्रियान्वयन, रिपोर्ट बनाना, मूल्यांकन। इसमें तीन नंबर राइट होगा। ये दोस्तों आपके पूरे के पूरे डेढ़ सौ प्रश्नों के हल आपके करा दिए, बाकी एक बचे हुए प्रश्न का हल है जो कि मैं आपके कमेंट में पिन कर दूंगा। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो first new exam YouTube channel को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर राजस्थान से भर्तियों से रिलेटेड वीडियो आपके लिए आते रहते हैं और राजस्थान के सभी कंपटीशन एग्जाम के पेपर हल करवाए जाते हैं आपके लिए।